हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही channel Be English Tanker में। गाइस, आज जो मैं स्टोरी आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छी है, kindness of the cow. Kindness होता है दया, ऑफ मीन्स का या की, the cow means गाय, ठीक है। और जो द लगता है ये किसी भी नाउन को खास बनाने के लिए लगाया जाता है। तो ये जो हमारा टाइटल बैठेगा वो है गाय की दया। चलिए इस स्टोरी की हम करेंगे translation word to word Hindi में यहाँ पर आपके लिए लिखती जाऊंगी ताकि जो भी पढ़ने में जो प्रॉब्लम आती है, समझने में प्रॉब्लम आती है, वो आप इजीली इसको देख पाएँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बीच बीच में ग्रामर का जो स्ट्रक्चर होता वो भी मैं बताती जाऊंगी कि कौन सा टेंस है, किस में बनाया गया है। और आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Farid studies in third grade. Farid एक गर्ल का नाम है, फरीद। अब स्टडी के साथ ई एस लगा हुआ है, है ना, तो यहाँ से हमें पता चलता है कि जो टेंस है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है। फरीद थर्ड पर्सन सिंगुलर है, एक गर्ल है, तो उसके साथ क्या है, फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस है। स्टडी मीन्स होता है पढ़ना, जो सेंस बैठेगा वो होएगा पढ़ती है, ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट। इन मीन्स में, थर्ड मीन्स तीसरी, ग्रेड होता है श्रेणी। अब देखिए क्या सेंस बैठेगा, फरीद तीसरी श्रेणी में पढ़ती है। ता है, ती है, ते है का सेंस आ रहा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंस दे रहा है, है ना। आगे देखते हैं, he used to take two bread with him while going to school. Farid boy है, ठीक है, इसलिए हिम लगाया गया है। अगर गर्ल होती तो यहां पर हर लगता। ही यूज टू टेक, वह use to take means past में यूज होता है, जब भी कोई आदत होती है उसके लिए यूज किया जाता है, ठीक है। टेक मीन्स लेना, टू ब्रेड्स वह लिया करती थी, लिया करता था, ठीक है। दो रोटी, ब्रेड को बोलते हैं रोटी, विद हिम अपने साथ, वाइल मीन्स समय, गोइंग मीन्स जाते समय, स्कूल, ठीक है। वह स्कूल जाते समय अपने साथ दो रोटी लिया करता था। मीन्स कोई भी आदत हो पास्ट की, उसको दर्शाने के लिए हम यूज टू का यूज करते हैं। और अगर सेकंड लाइन भी यूज टू वाली हो कि मीन्स जाया करता तो हम वुड लगा सकते हैं, ठीक है। मीन्स पहली लाइन में अगर हमने यूज टू यूज किया है तो सेकंड लाइन को हम वुड से भी बना सकते हैं। मीन्स खाता था, जाता था, हम खेलते थे, we would play there, इस तरह से वुड का भी यूज कर सकते हैं। ऑन द वे, रास्ते में, A small cow lived outside the temple. एक छोटी गाय रहती थी, पास्ट इंडेफिनिट है, रहती थी आउटसाइड बाहर, द टेम्पल मीन्स मंदिर के बाहर, ठीक है, मंदिर के बाहर एक छोटी गाय रहती थी। He used to feed both the breads to that cow. वह, टू फीड मीन्स खिलाना, खिलाया करता था, खिलाया करता था। क्यों? क्योंकि पास्ट की आदत है जो कि यूज्ड टू है ना, यूज के साथ डी लगा है, यूज्ड टू मीन्स उसकी आदत थी पास्ट की, वह खिलाया करता था। बोथ मीन्स दोनों, रोटी, टू दैट काउ उस गाय को, ठीक है, वह वो दोनों रोटी उस गाय को खिलाया करता था। यहाँ वुड भी आ सकता था, यूज टू की जगह पे हम वुड का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। Farid never forgets to feed the cow with bread. Farid कभी नहीं, नेवर मीन्स कभी नहीं, फॉरगेट के साथ एस लगा है, भूलता है, ठीक है, भूलता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंस दे रहा है ये वर्ब। अगर फॉरगॉट होता तो सेकेंड फॉर्म आती, मीन्स भूल गया। अब फर्स्ट फॉर्म के साथ एस लगी है तो मीन्स भूलता है। फरीद कभी नहीं भूलता है टू फीड खिलाना उस गाय को, विद ब्रेड रोटी से, ठीक है, रोटी से उस गाय को खिलाना कभी नहीं भूलता है। Sometimes he was late for school. कभी कभी वह क्या हो जाता था, वॉज मीन्स था, लेट होना, ठीक है, देरी हो जाती थी, फॉर स्कूल, स्कूल के लिए, कभी कभी उसको स्कूल के लिए क्या हो जाती थी, देरी हो जाती थी। इवन देन, फिर भी, फिर भी, sorry, he would not go without being fed bread. He would not, वह नहीं जाता था, he would not go, go means जाना, वह नहीं जाता था विदाउट बीइंग खिलाए बिना, खिलाए बिना रोटी, ठीक है, वह रोटी खिलाए बिना नहीं जाता था। विदाउट बीइंग मीन्स होना, ठीक है, मीन्स, um, किसी चीज के बिना होते हुए, है ना, मीन्स बिना खिलाए हुए, इस तरह से इसका मीन्स है हुए, बिना खिलाए हुए नहीं जाता था। He would not go without being fed bread. Her school teacher, her नहीं आएगा, हिज आएगा, ठीक है। इस प्रिंटिंग में थोड़ी प्रॉब्लम हुई है लेकिन मैं ठीक कर रही हूँ, उसको आप देख सकते हैं। His school teacher used to scold for being late in school. His school teacher, his means उसकी, बॉय है इसलिए यहाँ पर हिज आया, गर्ल होती तो हर आता। स्कूल की जो अध्यापक हैं, यूज टू स्कोल्ड मीन्स डांटा कर, स्कोल्ड मीन्स डांटना, डांटा करते थे, फॉर बीइंग लेट, ठीक है, फॉर बीइंग मीन्स होना, लेट होना, लेट होने के लिए स्कूल में, स्कूल में लेट होने के लिए उसको डांटा करते थे, ठीक है, बीइंग मीन्स होना होता है। The cow was so sweet, जो गाय थी बहुत अच्छी थी, ठीक है, बहुत सो स्वीट, बहुत अच्छी थी। She would have been very happy to see the Farid. She would have been means वो हो चुकी होती, ठीक है, वो उसको देखकर क्या हो जाती थी, हो चुकी होती मीन्स बहुत खुश हो चुकी होती। She would have been बहुत हैप्पी, खुश, टू सी देखकर, द फरीद, फरीद को देखकर वो बहुत खुश होती, ठीक है। खुश होना या हो चुकी होती one of the same thing है। खुश होती मीन्स जैसे ही उसने उसको देखा तो वो बहुत खुश हो जाती थी पहले से ही। Farid would also feed him bread with his own hand, on hands. Farid would also feed, ठीक है, उसको खिलाती थी, खिलाती थी उसे रोटी, विद हिज अपने खुद के हाथों से, अपने खुद के हाथों से उसको रोटी खिलाती थी, ठीक है। वुड लगा है यहाँ, हम यूज टू भी लगा सकते हैं। इस चीज को समझना है, जब हम पास्ट में किसी भी आदत को दर्शाते हैं तो हम यूज टू लगाते हैं सबसे पहले। अगर आगे भी हम स्टोरी बनाना चाहते हैं तो यूज टू की जगह पे हम वुड भी लगा सकते हैं, गलत नहीं होगा, ठीक है। Both had become, both means दोनों, फरीद और गाय, बोथ हैड बिकम, हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगी है, है ना, तो कौन सा है, प्रेजेंट पास्ट परफेक्ट, ठीक है। चुका था, चुकी थी, चुके थे, आ था, ई थी, ए थे का सेंस आएगा। दोनों बन चुके थे, या फिर बन गए थे। वेरी गुड फ्रेंड, बहुत अच्छे दोस्त। गाय और जो फरीद थी, फरीद था, वो दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड बन गए थे। Had become. It is a matter of one day, यह है एक मामला एक दिन का, मतलब वो एक स्टोरी बता रहे हैं, यह है एक मामला दिन का। दैट फरीद वॉज, की फरीद वॉज रिटर्निंग, वॉज के साथ फर्स्ट फॉर्म आईएनजी है, पास्ट कंटिन्यूअस है, रिटर्न मीन्स वापिस आना होता है, वापिस आ रही थी, वापिस आ रहा था। सॉरी मुझे भी कंफ्यूजन हो रही है कि फरीद गर्ल है। <clears throat> वापिस आ रहा था विद गुड्स, गुड्स होता है सामान के साथ, फ्रॉम मीन्स से, मीन्स किसी कोई सामान लेकर वापस आ रहा था, ठीक है, फ्रॉम मीन्स से। आगे देखते हैं, फ्रॉम द मार्केट, बाजार से, बाजार से सामान लेकर वापस आ रहा था। Some boys caught him outside the temple. Some boys, कुछ लड़कों ने पकड़ लिया, ठीक है, ये देखिए catch caught caught, second form लगी है, पास्ट इंडेफिनिट है। कैच होता तो होता पकड़ना, या फिर कैच के साथ अगर एस लगा होता तो पकड़ता है। अब कॉट है, सेकेंड फॉर्म है, मीन्स पकड़ लिया, मीन्स जो काम था वो हो गया। सम बॉयज कॉट हिम, उसे पकड़ लिया, आउटसाइड बाहर, द टेम्पल मीन्स मंदिर के बाहर, ठीक है, मंदिर के बाहर उसने कुछ लड़कों ने उसको पकड़ लिया। स्टार्टेड स्नैचिंग, शुरू किया छीनना, चीजों को, थिंग्स चीजों को, फ्रॉम मीन्स से, फरीद से, फरीद से चीजों को छीनना उन्होंने शुरू किया। सीइंग फरीद इन ट्रबल, देखकर फरीद को, इन ट्रबल मीन्स दुख में, द काउ जो गाय थी, मुसीबत में, सॉरी ठीक है, दुख में भी मुसीबत में भी, मुसीबत में, फरीद को मुसीबत में देखकर, ये क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, एक ही जंगल में दो शेर नहीं रह सकते, इसी तरह से एक ही लाइन में दो वर्ब नहीं आ सकते। अगर ऑलरेडी एक वर्ब हो तो दूसरा वर्ब नहीं आ सकता, तो उसको हम क्या करते हैं, दूसरे वर्ब को नाउन बनाना पड़ता है। नाउन बनाने के लिए हमें उसमें क्या लगाना पड़ेगा, आईएनजी, ठीक है। तो वो किसका काम करेगा, जेरंड का। और जो दूसरा होता है एडजेक्टिव बनाने के लिए हमें उसको क्या करना पड़ता है, आईएनजी लगाना पड़ता है, नहीं तो फिर वर्ब के साथ टू का यूज होता है। तो वो होते हैं क्या, adjective. Seeing Farid in trouble, मुसीबत में उसको देखकर, the cow ran to save her. The cow जो गायें थी, रैन भागी, रन होता तो भागना होता, रैन मीन्स भागी, टू सेव मीन्स बचाने के लिए, ये क्या है? इन्फिनेटिव। ये काम करता है नाउन का, ठीक है। अब देखिए रैन भी है यहाँ पर, सेव भी है, दोनों वर्ब हैं। अब दोनों एक लाइन में तो कैसे आएंगे, एक ही सेंटेंस में दो वर्ब नहीं आते। अगर लेकर आना है दूसरा तो या तो हमें टू लगाना पड़ेगा, नहीं तो इसके साथ I N G आएगा। <clears throat> अगर I N G आएगा तो जेरंड बन जाएगा, अगर टू आएगा तो इन्फिनेटिव बन जाएगा। दोनों किसका काम करते हैं? नाउन का, ठीक है। तो नाउन का नाउन बनाते हैं पहले उसको, फिर हम इसका यूज करते हैं, मीन्स बचाने के लिए उसको। The cow ran to save her, गाय भागी उसको बचाने के लिए। Seeing the cow coming towards them, देखकर गाय को, कमिंग टुवर्ड्स मीन्स आते हुए, टुवर्ड्स अपनी ओर, टुवर्ड्स देम मीन्स उनकी ओर, उनकी ओर, उनकी ओर आते हुए गाय को देखकर all the boys became nine to eleven, सारे लड़के हो गए, बिकेम सेकेंड फॉर्म है, नाइन टू इलेवन मीन्स नौ दो ग्यारह, नौ दो ग्यारह हो गए, ठीक है। फरीद हग्स द काउ, जो फरीद है वो क्या करता है? गले लगाता है, गले लगाता है किसको? गाय को। हग्स, हग करना मीन्स गले लगाना। अब एस लगा है तो प्रेजेंट डेफिनेट का सेंस देगा। फरीद उसे गले लगाता है, थैंक्स फॉर सेविंग, ठीक है, कि शुक्रिया बचाने के लिए, बचाने के लिए, ठीक है। मतलब वो गाय के लिए, गाय को एवरीडे रोटी देता था, ठीक है ना। और जो गाय है वो भी, उसको भी मालूम था कि लाइक ये मेरे लिए रोटी लेकर आता है, और उसने भी क्या किया, मतलब अपनी दयालुता को दिखाने के लिए उसने भी उसको बचाया, उसको सेव किया। वन शुड, द मॉरल है स्टोरी का, वन शुड बी फ्रेंड सेल्फलेसली, ठीक है। किसी को चाहिए बी फ्रेंड, दोस्त होना, सेल्फलेसली, सेल्फलेसली मीन्स निस्वार्थ, ठीक है। किसी को भी निस्वार्थ भाव से दोस्त होना चाहिए, मीन्स कोई भी स्वार्थ नहीं होना चाहिए। इन ट्रबल, मुसीबत में, only a friend becomes in handy, सिर्फ एक दोस्त <clears throat> आता है। कम्स इन हैंडी मीन्स काम आता है, ठीक है, काम आता है। मुसीबत में सिर्फ एक दोस्त ही काम आता है। क्लियर है? आई होप ये स्टोरी आपको अच्छी लगी गाइज और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अभी आप मुझे लगता है इसमें कंफ्यूज होंगे कि ये चीज़ें क्या है। धीरे धीरे जैसे ही हम स्टोरी को पढ़ते जाएंगे एवरी डे, तो मैं बीच बीच में बताती जाऊंगी कि ये क्या है। जब भी टू के साथ फर्स्ट फॉर्म लगती है तो वो होता है इन्फिनेटिव और वो नाउन का काम करता है, ठीक है।
तो चलिए, अगर अगर ये अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। गॉड ब्लेस you और कमेंट करके ज़रूर बताएं स्टोरी कैसी लगी।